पवित्र और इजास के रिष्टे के बीच में कहां प्रॉब्लम्स आ रही है या क्या ऐसी अर्चन है कि दोनों आगे नहीं बढ़ रहे हैं अब इसको लेकर पवित्रा ने बयान दिया है यकीन मानिये में एक बॉस्पॉटी में यह जो पाविजास की जोड़ी बनी है वो लोगों को बहुत पसंद आ रही है दोनों अगसे कहीं पर भी स्पॉट किये जाते हैं तो इन दोनों के बीच की जो क्यमिस्ट्री होती है उसको देखकर नहीं लगता है कि इन दोनों मतलब आपस में दूसरे के प्यार के नशे में जो डूबने वाली बात है न वो इन दोनों को देखकर लगती है लेकिन आप पवित्रा ने बताया कि एजास के धर्म की वज़े से उनकी मा थोड़ी परिशान है पिता को कोई प्राबलम नहीं लेकिन मा पुरानी संस्कृती की है और आप आपसे दोनों की बारे में जानता है मेरे परिवार में मेरा भाई भी आपसार यूँकि वो मेरे साथ रहता है इसलिए अखसर मिलता ही है मेरी फैमिली काफी बड़ी है एजास के बारे में सब जानने लग गए है मुझे लगता है कि अगर कोई समस्या होती तो हमें इसके बारे में अराम से पता चल जाता लेकिन भगवान की किरपा से कोई मुद्दा नहीं है हर कोई हमें धीरे धीरे जानने एक दूसरी को अच्छी तरह से जानने और समय लेने की सला दे रहा है मेरी मा एजास के धर्म से इसलिए भी थोड़ी से परिशान है क्योंकि वो बिलकुल अलग संस्कृति की है मेरी मा का मानना है कि पहले हम एक दूसरी को अच्छी से जाने समझो और फिर कोई फैसला करे वही मेरे पिता इस मामले में एकदम अलग है बिंदास है मैं लिविन रिलेशन्शिक में रहती हूँ और इससे उन्हें कोई एतराज नहीं लेकिन हाँ कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले उनसे पूछना जरूरी है एजास भी ऐसी ही सोच रखते हैं और अच्छे से जानते हैं कि हम दोनों अलग-अलग धर्म के हैं हर कोई हमारे रिष्टे से खुश है लेकिन सभी लोग एक चीज़ चाते हैं कि हम थोड़ा धीरे-धीरे चले और एक दूसरे को जादा से जादा टाइम दे तो एक बात तो तैह है कि यही बात बेक बॉस 14 के घर के अदर ये दोरों भी कर रहे थे कि वो दोनों आपस में एक दूसरे को पहले थोड़ा समय देना चाते हैं और उसके बाद शादी को लेकर कुछ भी डिसीजन लेंगे लेकिन अब पवित्रा ने बताया कि उनकी मम्मी थोड़ी पुरानी संस्कृती की है इसने अजास के धर्म को लेकर थोड़ी परिशान है लेकिन पिता को कोई तकलीफ नहीं हाला कि अब ये देखना होगा कि जो समय इन लोगों ने दूसरे को एक दूसरे के रिष्टे के लिए दिया है उसके बाद ये दोनों जो है आपस में क्या डिसाइड करते हैं हाला कि हम सभी जानते हैं कि जिस तरीके से ये दोनों आपस में एक दूसरे से प्यार करते हैं तो यहीं लगता है कि बहुत जल्दी ये दोनों शादी के बंदन में बंद ही जाएए